इस वीडियो में देखेंगे relative error क्या होता है और relative error को कैसे find करेंगे example से relative error का formula होता है absolute value of actual value minus represented value by actual value अब ये actual value क्या होता और representative value क्या होता देखेंगे जैसे कि आमको example दिया हुआ है और following number x1 equal to 0.2473 into 10 to power 1 और x2 equal to दिया हुआ है हमको 0.8340 into 10 to power minus 1 वसन कारा ये दोनों को add करके relative error find करना है तो कैसे करेंगे तो सबस्पेले इसको add करेंगे add करने के लिए हम पीछे भी बताया हुए है तो सबस्पेले दोनों का exponent equal करेंगे इसका exponent minus 1 है इसको 1 कर देते हैं 1 करने के लिए हम क्या करेंगे इसको right shift करेंगे दो point 002 add कर दिये ये 340 अब मेरा क्या हुआ exponent पहले मेनस वन था अब इधर कियत पलस दो हो गया तो मेरा आप हो जाएगे 0.0083 40 into 10 to power 1 हो गया अब दोनों का क्या exponent इसका और इसका equal हो गया अब दोनों को हम एड कर देंगे एड कर देंगे दोनों को एक्सवन मेरा किता है 40 into 10 to power 1 दोनों का exponent से मैं एड कर देंगे एड करने पर आएगा 0.255640 into 10 to power 1 जा गया अब इसको नर्मलाज करेंगे नर्मलाज करने के लिए हम दो मेथड बताए थे एक chopping एक रॉंडे chopping में देखेंगे chopping में का करते थे फस्ट फोर डिजिट लेते हैं अगर चॉपिंग से करेंगे 2556 into 10 to power 1 यह मेरा रिजल्ट हुआ चॉपिंग में इसे राउंडिंग में बताया थे क्या डी 5 अगर मेरा डी 5 अगर गेटर तरहें रिक्वल्ट होगा तब हम राउंडिंग यूज करेंगे नहीं तो चॉपिंग यूज करेंगे जो कि यहां पॉल्स हो रहा है तो सिफ हम यहां छॉपिंग करके हैं रिजल्ट मेरा आ यह मैरा क्या डिपर्जेंटर वैल्य हो गया और यह मेरा और यह जो मेरा रिजल्ट है यह मेरा था अक्ट्वा यह हम एरॉर फाइन करेंगे हिरर का फर्मोला बता हुए है हम क्या actual value minus represented value by actual value अब मेरा actual value क्या है actual value मेरे पास है यह 0.255640 into 10 to power 1 और minus represented value मेरा क्या है यह 0.2556 into 10 to power 1 और मेरा actual value क्या है उपर बना यह 0.255640 into 10 to power 1 इसको दोनों का subtract कर सकते हैं क्योंकि दोनों का exponent सेम है तो subtract करेंगे तो आजाएगा यह मेरा 0.0004 into 10 to power 1 by 0.255640 into 10 to power 1 अब उपर में क्या करते हैं इसको लेफ्ट शिफ्ट कर देते हैं 5 डिजिट तो तो चरह एक पहुंस क्या हो जागा 4 into 10 to power पहले से 1 था जफ्ट शिफ्ट किये हैं तो मैनस 5 हो जाएगा नीचे एक शिफ्ट करना पड़ेगा क्योंकि 10 का power 1 है यहाँ पे एक शिफ्ट करेंगे क्या आजगा 2.555640 अब इसको डिवाइट करने पर आ जाएगा एप्रॉक्स में निकलेगा 1.564 into 10 to power minus 1 हुआ था था यह 4 हो गया यह मेरा हो गया relative error और कोई नमर दिया हुआ है तो उस नमर से हम निकाल जाकते हैं relative error